मोदी सरकार ने पेश किया budget 2023, जाने कौन सी चीज हुई सस्ती और कौन सी महँगी। आम बजट में मोबाइल फोन, इलेक्ट्रिक वाहन हुआ सस्ता तो सिगरेट, चांदी, सोना हुआ महँगा। आखिर किन चीजों से पड़ेगा हमारी जेब पर असर और किन चीजों से मिलेगी हमें खुशी? budget 2023 को लेकर सस्ती और महँगी चीजों की पूरी रिपोर्ट हम आपको यहाँ बताते हैं। जी, केंद्र की मोदी सरकार ने साल 2023 का आम बजट घोषित कर दिया है। इस बजट का इंतजार साल के शुरू होते ही सभी देशवासी कर रहे थे, लेकिन मोदी सरकार ने उनका इंतजार खत्म करते हुए इस आम बजट को आज के दिन सदन में पेश कर दिया, जिनमें मोदी सरकार ने साल 2023 के नौ राज्यों के विधानसभा चुनाव और 24 में होने वाले लोकसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए कई बड़े फैसले जनता के हित में दिए हैं और ज्यादातर चीजों पर जनता को महँगाई की मार से बड़ी राहत दी है। इनमें सबसे ज्यादा राहत मिली है आम जिंदगी में इस्तेमाल होने वाले मोबाइल फोन और देसी इलेक्ट्रिक वाहन के दामों में गिरावट को लेकर। तो चलिए फटाफट आपको बताते हैं कि आखिर किन चीजों के दाम सस्ते हुए हैं और किन चीजों के दाम महँगे। आपको बता दें कि budget 2023 की वजह से आने वाले दिनों में मोबाइल फोन खरीदना सस्ता हो सकता है, वहीं सोना चांदी खरीदना महँगा हो सकता है। ऐसा इसलिए क्योंकि सरकार ने मोबाइल फोन के कुछ पार्ट्स पर इंपोर्ट ड्यूटी घटा दी है और सोना चांदी पर लगने वाली ड्यूटी में इजाफा किया है। ये चीजें हुई सस्ती। पहला, मोबाइल फोन, एलईडी टीवी, देसी इलेक्ट्रिक किचन चिमनी, आर्टिफिशियल हीरे, ट्रेनिंग के लिए imported pecan nuts, denatured ethyl alcohol से बनने वाला इंडस्ट्रियल केमिकल सस्ता हुआ। दूसरा, लिथियम आयन बैटरी बनाने में इस्तेमाल सामान की इंपोर्ट ड्यूटी घटा दी गई है। टीवी पैनल के ओपन सेल के पुर्जों पर कस्टम ड्यूटी पांच प्रतिशत से घटाकर ढाई प्रतिशत कर दी गई है। मोबाइल फोन मैन्युफैक्चरिंग के लिए कुछ पार्ट्स पर भी कस्टम ड्यूटी घटाई गई है। तीसरा, हीट कॉइल पर कस्टम ड्यूटी बीस प्रतिशत से घटाकर पंद्रह प्रतिशत कर दी गई है। चौथा, लैब में बने हीरो की मैन्युफैक्चरिंग में इस्तेमाल सीट पर ड्यूटी कम की गई है। एक्सपोर्ट को बढ़ावा देने के लिए चिम्प फीड पर कस्टम ड्यूटी भी कम की गई है। ये चीजें हुई महँगी। पहला, सिगरेट, विदेशी इलेक्ट्रिक व्हीकल, विदेशी इलेक्ट्रिक चिमनी, चालीस हजार डॉलर से महँगे इंपोर्टेड व्हीकल साइकिल, खिलौने, टायर, चांदी, सोना चांदी और प्लेटिनम ज्वेलरी, इसके साथ इमिटेशन ज्वेलरी महँगा हुआ। दूसरा, सिगरेट पर राष्ट्रीय आपदा आपात ड्यूटी लगाई गई है, जो 16 प्रतिशत तक बढ़ा दिया गया है। गोल्ड बार और प्लेटिनम से बने सामान की ड्यूटी भी बढ़ाई गई है। तीसरा, चांदी की ड्यूटी 6 प्रतिशत से लेकर 10 प्रतिशत तक कर दी गई है। इसके अलावा इससे बने सामान पर भी ड्यूटी बढ़ाई गई है। वहीं कंपाउंडेड रबर पर ड्यूटी को 10 प्रतिशत से बढ़ाकर 25 प्रतिशत कर दिया गया है। चौथा, किचन इलेक्ट्रिक चिमनी पर कस्टम ड्यूटी साढ़े सात प्रतिशत से बढ़ाकर पंद्रह प्रतिशत कर दी गई है। अब बात करते हैं जीएसटी की, जिसके दायरे में नब्बे प्रतिशत से ज्यादा प्रोडक्ट आते हैं। ऐसे कम ही प्रोडक्ट हैं जो बजट में सस्ते या महँगे होने जा रहे हैं। इसका कारण है गुड्स एंड सर्विस टैक्स यानी जीएसटी। साल 2017 के बाद लगभग नब्बे प्रतिशत से ज्यादा प्रोडक्ट की कीमत पर जीएसटी निर्भर करती है, जिसे जीएसटी काउंसिल तय करती है।
वर्तमान में जीएसटी के टैक्स स्लैब में चार दरें हैं, जो पहला है पाँच प्रतिशत, दूसरा है बारह प्रतिशत, तीसरा है अट्ठारह प्रतिशत और चौथा है अट्ठाईस प्रतिशत। वहीं आवश्यक वस्तुओं को इस टैक्स से छूट है या सबसे निचले स्लैब में रखा गया है। जीएसटी से जुड़े सभी फैसले जीएसटी काउंसिल लेती है। अब नजर डाल लेते हैं एक बार फिर से बीते एक साल पर। बीते साल आटा तेईस प्रतिशत बढ़ा तो लोन भी महँगा हो गया था। पिछले साल जनवरी में एक किलो आटा छब्बीस रुपए में मिलता था, दिसंबर में तो इसकी कीमत बढ़कर बत्तीस रुपए किलो हो गई। इसी तरह हर घर में रोजाना उपयोग होने वाले सामान जैसे तेल, दूध और चावल जैसी चीजों के भी दाम बढ़े हैं। 2022 में पहली बार घरेलू गैस सिलेंडर एक हजार रुपए के पार निकल गया है। वहीं आरबीआई की ओर से महँगाई को कंट्रोल करने के लिए भी बढ़ाई गई ब्याज दरों के कारण लोन भी अब महंगे कर दिए गए हैं। तो कुल मिलाकर ये जो आम बजट है, इससे आपके जेब पर ज्यादा असर डालने वाला नहीं है। खबर कैसी लगी हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में दें।